दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं shoulder pain के बारे में, यानी कि कंधे के दर्द के बारे में। दोस्तों, कंधे का दर्द एक ऐसी समस्या है जिसका सामना हर एज ग्रुप के लोगों को करना पड़ता है। दोस्तों, shoulder joint, कंधे का जॉइंट हमारी हाथ की हड्डी और हमारी कंधे की हड्डी से मिलकर बना होता है और यह हमारी बॉडी का सबसे ज्यादा व्यस्त जॉइंट होता है और वहीं सबसे ज्यादा मोबाइल जॉइंट भी होता है। इसी मोबिलिटी के कारण इस जॉइंट की स्टेबिलिटी काफी कम होती है और वो बेसिकली हमारी रोटेटर कफ मसल, यानी कि वह मसल्स जो हमारे कंधे को चारों तरफ से सपोर्ट करके बांध कर रखती है, उस मसल्स की स्ट्रेंथ पर इसकी स्टेबिलिटी डिपेंड करती है। लेकिन कुछ समस्या ऐसी होती है जिसके कारण इस मसल्स पे टीयर हो जाता है या फिर हमारा जॉइंट जकड़ने लग जाता है। कुछ ऐसी समस्याओं के कारण हमें काफी ज्यादा कंधे का दर्द का सामना करना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चार ऐसे बड़े कारण जिसके कारण आपको कंधे की दिक्कत का सामना करना पड़ता है, जिससे आपको दर्द, सूजन या फिर जकड़न का भी सामना करना पड़ता है। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं फिर आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहला कॉमन कारण है हमें कंधे के दर्द होने का, वो है हमारी रोटेटर कफ मसल या फिर उसके टेंडन का टीयर होना। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि रोटेटर कफ मसल हमारे कंधे को सपोर्ट करती है, ये चारों मसल्स हमारे कंधे को चारों तरफ से स्टेबिलिटी देती है। जब भी किसी गलत तरीके से वेट उठा लेने के कारण या फिर आपकी जिम में किसी रॉन्ग टेक्निक से कोई एक्सरसाइज करने के कारण इस मसल या फिर इस टेंडन का टीयर हो जाता है तो पेशेंट को बहुत ज़्यादा तेज कंधे का दर्द होता है। रोटेटर कफ हमारे हर मूवमेंट में सपोर्ट करती है, तो जब भी किस मसल्स पे टीयर होता है तो हर छोटे से छोटे मूवमेंट को करने में भी आपको बहुत ज़्यादा दर्द का सामना करना पड़ता है। जिन लोगों में रोटेटर कफ मसल्स का टीयर होता है उन लोगों को रात को सोते वक्त भी जब भी उस मसल्स के ऊपर दबाव आता है तो भी दर्द और सूजन का बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ता है। बेसिकली इस टीयर को पहचानने के लिए कुछ स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं जिसके थ्रू हम इस मसल के टीयर को पहचानते हैं कि कौन सी मसल्स में वो टीयर हुआ है और उसके अकॉर्डिंगली फिजियोथेरेपी का ट्रीटमेंट हम लोग इसमें डिजाइन करते हैं, जिससे पेशेंट को कुछ सिटिंग के बाद ही काफी अच्छा आराम मिल जाता है। दोस्तों, दूसरा जो सबसे बड़ा कारण है हमें कंधे के दर्द होने का, वो है हमारे शोल्डर यानी हमारे कंधे के पोस्चर में चेंजेस आना, यानी कि कंधे की मांसपेशियों में मस्कुलर इनबैलेंस होना। जी हाँ दोस्तों, राउंडेड शोल्डर, अनइवन शोल्डर कुछ ऐसी समस्या है जिसके कारण आपके शोल्डर की जो पोस्चर है उसमें चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। राउंडेड शोल्डर में हमारा कंधा आगे की तरफ झुकने लग जाता है और वहीं अनइवन शोल्डर के अंदर हमारा कंधा ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाता है और ये होता है कुछ मसल्स के वीक और कुछ मसल्स के टाइट होने के कारण।
तो जब भी वीक मसल से आप कोई एक्टिविटी करते हैं तो आपको ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं आपको शोल्डर की इंजरी होने के, और जब भी ऐसा होता है तो आपको बहुत ज़्यादा पेन और स्वेलिंग का सामना करना पड़ता है। इस कंडीशन के अंदर भी फिजियोथेरेपी के अंदर हम इस पोस्चर इम्बैलेंस को डायग्नोस करते हैं और इसके अकॉर्डिंगली प्रोटोकॉल बनाकर पोस्चर करेक्शन एक्सरसाइजेस पेशेंट को करवाते हैं, जिसके थ्रू वो अनइवन शोल्डर और राउंडेड शोल्डर जैसी समस्याओं को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। दोस्तों, तीसरा सबसे बड़ा कारण है कंधे के दर्द होने का, वो है frozen shoulder, यानी कि कंधे का जाम होना। ये ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारे कंधे के जो कैप्सूल्स होते हैं, जो हमारे कंधे के जॉइंट को चारों तरफ से कवर रखते हैं, इस कैप्सूल की इंजरी हो जाती है और स्वेलिंग होना शुरू हो जाती है, जिससे पेशेंट का हाथ धीरे-धीरे जकड़ना शुरू हो जाता है। ये कैप्सूल टाइट होने लग जाते हैं, इससे पेशेंट ज़्यादा कोई भी मूवमेंट करने की कोशिश करता है तो इससे बहुत ज़्यादा दर्द का सामना करना पड़ता है। साथ ही पेशेंट की हाथ की रेंज भी धीरे-धीरे कम होना शुरू हो जाती है। दोस्तों, फिजियोथेरेपी के अंदर इस कंडीशन के लिए हम लोग जो ट्रीटमेंट देते हैं उसमें डीप हीटिंग हम इसमें ट्रीटमेंट देते हैं। स्वेलिंग और पेन को कम करने के लिए भी कुछ एडवांस लेजर ट्रीटमेंट हमारे पास में होते हैं, जिसके थ्रू हम पेशेंट के पेन को पहले कम करते हैं। जब पेशेंट का पेन कम हो जाता है उसके बाद में कुछ मोबिलाइजेशन एक्सरसाइजेस कराई जाती है। वहीं पेशेंट को होम एडवाइस भी करी जाती है कुछ एक्सरसाइज, जिसके थ्रू वो घर पे भी एक्सरसाइज करता रहे। और रेगुलर ट्रीटमेंट से पेशेंट को कुछ ही समय के अंदर अपने इस frozen shoulder की समस्या से काफ़ी आराम मिल जाता है। दोस्तों, चौथा जो सबसे बड़ा कारण होता है shoulder pain का, वो होता है हमारे शोल्डर का डिसलोकेशन होना। दोस्तों, जैसा हमने आपको बताया था कि हमारा shoulder joint ball and socket joint होता है और यह चारों तरफ से झिल्लियों से घिरा होता है। जब सामने की तरफ की झिल्ली, जिसे बैंकार्ट लीजन भी कहा जाता है, जब वो टीयर या फिर वो फट जाती है तो ऐसे एक यंग एथलीट के अंदर हमें बार-बार शोल्डर डिसलोकेशन की समस्या देखने को मिलती है। ऐसे केसेस के अंदर हम फिजियोथेरेपी से हमारी रोटेटर कफ मसल्स को स्ट्रेंथ करते हैं। कुछ एडवांस रिपेयर ट्रीटमेंट यानी कि लेजर या फिर पल्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जैसे ट्रीटमेंट से हम लोग उस लीजन को रिपेयर करने की कोशिश करते हैं और रोटेटर कफ मसल्स को काफ़ी हद तक स्ट्रेंथ करते हैं, जिससे कि वो शोल्डर की स्ट्रेंथ को, स्टेबिलिटी को मेंटेन रखे। अगर फिर भी अच्छा रिजल्ट अगर नहीं मिल पाता एक्सरसाइज या किसी और चीज़ से, तो ऑर्थोपेडिक हम रिव्यू लेते हैं, जिसके थ्रू ऑर्थोस्कोपिक सर्जरी के बाद में भी उसको रिपेयर किया जा सकता है। सर्जरी के बाद में भी हम लोग फिजियोथेरेपी के अंदर रोटेटर कफ मसल की स्ट्रेंथिंग को कंटिन्यू रखते हैं, जिससे कि पेशेंट को फर्दर कभी भी डिसलोकेशन का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा कि आपका shoulder pain किस समस्या के कारण है। और अगर अभी भी आपको कंफ्यूजन है तो अपने फिजियोथेरेपिस्ट अपने ऑर्थोपेडिशियन के पास जाकर इसका डायग्नोज जरूर करवाएं और फाइंड आउट करें कि किस समस्या के कारण आपको अपने कंधे का दर्द है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।